बादल को घिरते देखा है। दुर्गम बर्फानी घाटी में, दुर्गम बर्फानी घाटी में शत सहस्त्र फुट ऊंचाई पर अलख नाभ से उठने वाले निज के ही उन्मादक परिमल के पीछे धावित हो होकर तरल तरुण कस्तूरी मृग को अपने पर चढ़ते देखा है, बादल को घिरते देखा है। शब्दार्थ देख लें। दुर्गम, जहाँ कठिनाई से पहुँचा जा सके। दुह गम गम धातु से बना है, गम माने जाना, जहाँ बहुत कठिनाई से जाया जा सके, पहुँचा जा सके। अलख, न लख अलख, जो दिखाई न दे, जिसे देखा न जा सके। परिमल, सुगंध, खुशबू। इस काव्यांश में नागार्जुन जी ने कस्तूरी मृग का वर्णन किया है। क्या कहते हैं कि सैकड़ों हज़ारों फुट की ऊंचाई पर, शत सहस्त्र फुट ऊंचाई पर बर्फ़ से ढकी हुई घाटी, बर्फानी घाटी, और ऐसी घाटी जो दुर्गम है, जहाँ जाया नहीं जा सकता। नागार्जुन कहते हैं कि सैकड़ों हज़ारों फुट की ऊंचाई पर बर्फ़ से ढकी हुई घाटी जहाँ तक पहुँचने के लिए अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, ऐसी दुर्गम जगह पर निज के ही उन्मादक परिमल अपनी ही नाभि में, नाभि से आने वाली उन्मादक सुगंध के पीछे दौड़ने वाले, खोजने वाले कस्तूरी मृगों को हमने देखा है और कस्तूरी प्राप्त न होने पर उनको चिढ़ते देखा है। एक बार फिर से इसको देखें। नागार्जुन कहते हैं कि सैकड़ों हज़ारों फुट की ऊंचाई पर बर्फ़ से ढकी हुई घाटी की, बर्फ़ से ढकी हुई घाटी जहाँ तक पहुँचने के लिए अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। ऐसी दुर्गम जगह पर अपनी ही नाभि से छिपी हुई कस्तूरी की सुगंध से उन्मादित होकर मृग दौड़ते हुए देखे जा सकते हैं। मैंने उनको देखा है। और कस्तूरी प्राप्त न होने पर उनको, माने मृगों को हमने चिढ़ते हुए देखा है। इस काव्यांश में अनुप्रास अलंकार और भाषा जो है संस्कृतनिष्ठ, परिष्कृत और परिमार्जित है। शब्द मैत्री देखी जा सकती है।
शब्द मैत्री का सुंदर प्रयोग हुआ है। अब सवाल ये उठता है कि इस कविता में कवि जो है चकवा चकवी के किन मनोभावों को बताना चाहता है। कवि ने चकवा चकवी के प्रेम को अभिव्यक्त किया है। रात्रि में शाप के कारण दोनों अलग-अलग रहते हैं, उनका वियोग हो जाता है। जैसे ही सूर्य की किरणें धरती पर विकीर्ण होती हैं, वे पुनः मिल जाते हैं। यही भाव प्रणय कलह के रूप में व्यक्त हुआ है। एक प्रश्न और है, कवि ने कस्तूरी मृग का उल्लेख किस संदर्भ में किया है? नागार्जुन ने कस्तूरी मृग का उल्लेख किस संदर्भ में किया है? तो कस्तूरी मृग की नाभि में, उसका नाम ही है कस्तूरी मृग, तो उस मृग की नाभि से मादक सुगंध निकलती है और जो मृग है वह उस उन्मादी सुगंध को पाने के लिए इधर उधर दौड़ता है। उसे यह ज्ञान नहीं होता कि कस्तूरी की सुगंध उसी से आ रही है। भाव साम्य देखें, संत कबीर ने भी ये बात कही है कि कस्तूरी कुंडल बसे, कस्तूरी कुंडल बसे, मृग ढूंढे बनमाही, जो घट घट राम है दुनिया देखे नाही। जिस प्रकार से कस्तूरी जो है मृग के कुंडल में, नाभि में बसती है, नाभि में रहती है, लेकिन उसकी सुगंध के कारण वो पूरे जंगल में घूमता है कि कहीं वो कस्तूरी हमें मिल जाए। इसी तरह से घट घट राम हैं, राम घट घट में समाये हुए हैं, लेकिन दुनिया उन्हें देख नहीं पाती। इस कविता में अमूल, समतल, सुप्रभाव, अभिशापित, दुर्गम, उन्मादक आदि शब्द आए हैं। इसमें निहित उपसर्गों को अलग करना है। आप जानते होंगे उपसर्ग क्या है। वास्तव में उपसर्ग जो है दो शब्दों से मिलकर बना है, उप और सर्ग। इन दोनों के योग से उपसर्ग बनता है। उप का अर्थ होता है निकट, पास, नजदीक, और सर्ग का अर्थ होता है सृष्टि करना। उपसर्ग उस शब्दांश या अव्यय को कहते हैं जो किसी शब्द के पहले आकर उसका विशेष अर्थ प्रकट करता है।
उपसर्ग का अर्थ है पास में बैठकर दूसरा नया अर्थ वाला शब्द बनाना। जैसे शब्द है हार, इसके पहले आप प्र लगा दीजिए उपसर्ग, तो नया शब्द बन जाएगा प्रहार। हार मतलब हार जाना, प्रहार माने मारना। सीधे अर्थ जो है रूपांतरित हो जाता है, बदल जाता है। संस्कृत में 19 उपसर्ग हैं और हिंदी में 10 उपसर्ग हैं और उर्दू में 12 उपसर्ग हैं। अब आइए एक एक शब्द देखते हैं। अमल, अमल अ उपसर्ग है इसमें और धातु जो है मल है। और नया शब्द अगर हम बनाते हैं अथाह, अकाल, अचेत, अमोल, अज्ञान। दूसरा शब्द है समतल, इसमें सम उपसर्ग है, इसमें उपसर्ग है सम और मूल धातु है तल। समतल से जैसे मैंने आपको बताया कि इसमें उपसर्ग है सम और मूल धातु है तल, इससे शब्द बनेंगे सम्मुख, संभावना, समग्र आदि। अब आता है सुप्रभाव। सु उपसर्ग है, प्रभाव जो है मूल धातु है, इससे बनेगा सुबुद्धि, सुकर्म, सुपुत्र, सुयोग, सुलेख आदि। अब आप देखिए अभिशापित, अभिशापित में अभि उपसर्ग है और शापित जो है वो मूल धातु है, तो इसमें क्या बनेंगे अभिशापित में? जैसे अभियोग, अभिमान, अभिलाषा, अभिनय, अभियोग। अब देखिए अगला शब्द है दुर्गम। अब दुर्गम में दुह जो है उपसर्ग है और मूल धातु है गम। अब इससे बनेंगे दुर्लभ, दुर्जन, दुष्कर, अनेक शब्द आप बना सकते हैं। अब अंतिम शब्द है उन्मादक। उन मादक, उन जो है उपसर्ग है और मादक जो है मूल धातु है, इससे बनेंगे उन्मुक्त, उन्नति, उन्नयन। इस तरह से आप बना सकते हैं उपसर्ग। बादल को घिरते देखा है कविता के प्रकृति चित्रण को आपको अपने शब्दों में लिखना है।
तो पूरी कविता का जो सारांश है, जो प्रकृति का सौंदर्य है, उसे अपने शब्दों में कैसे लिखेंगे? अब निर्मल पर्वत शिखर पर बादल घिरे हुए हैं। बादल में स्थित वाष्प कण मोती जैसे ओस के समान कमल के फूलों पर गिरते हैं। वर्षा की उमस से प्रभावित पक्षी सरोवर के जल में कीड़े मकोड़े खोजते हैं और वहीं पर हंस भी तैर रहे हैं। मंद मंद गति से वायु का प्रवाह हो रहा है। उगते सूर्य की किरणों से तालाब का जो कमल है, वह स्वर्णिम दिखाई दे रहा है। रात भर अलग अलग रहने वाले चकवा चकवी का क्रंदन सूर्योदय के कारण समाप्त हो गया है। और वह जो क्रंदन था, वह शैवाल पर प्रणय कीड़ा में बदल गया है। दुर्गम घाटी में कस्तूरी मृग दौड़ रहे हैं। अपनी ही कस्तूरी की गंध जो नाभि में रहती है, उसकी सुगंध से मतवाले होकर वो चारों तरफ़ दौड़ते हैं उसकी खोज में, कस्तूरी की खोज में, लेकिन न मिलने पर वे चिढ़ जाते हैं। तो इस तरह से कवि नागार्जुन ने बहुत ही मनोरम चित्रांकन किया है, बादल को घिरते देखा है।